NEET परीक्षा में ग्रेस मार्क्स पाने वाले एक कैंडिडेट्स के स्कोरकार्ड निरस्त कर दिए गए हैं। इन कैंडिडेट्स के स्कोरकार्ड बिना ग्रेस मार्क्स के फिर से जारी किए जाएँगे। ऐसे कैंडिडेट्स के लिए 23 जून को दोबारा परीक्षा आयोजित की जाएगी। जो कैंडिडेट्स इस परीक्षा में हिस्सा नहीं लेंगे, उनका रिजल्ट पुराने स्कोरकार्ड के आधार पर ही माना जाएगा, जिसमें ग्रेस मार्क्स शामिल नहीं होंगे। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में बताया कि पंद्रह छात्रों को ग्रेस मार्क्स दिए गए थे और उन्हें 23 जून को दोबारा परीक्षा देने का विकल्प दिया जाएगा। NTA ने वकील की जानकारी दी है कि दोबारा परीक्षा को लेकर आज ही नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। यह परीक्षा 23 जून को आयोजित की जा सकती है और इसके नतीजे भी जून के अंत तक जारी किए जाएँगे, ताकि जुलाई में शुरू होने वाली काउंसलिंग प्रभावित न हो और सभी बच्चों की काउंसलिंग एक साथ हो सके। आज 13 जून को सुप्रीम कोर्ट ने NEET यूजी 2024 के रिजल्ट को चुनौती देने वाली तीन याचिकाओं पर सुनवाई हो रही है। ये याचिकाएँ 4 जून को रिजल्ट आने के बाद दाखिल की गई थी। याचिकाओं में मांग की गई थी कि परीक्षा में गड़बड़ी के आरोपों की जाँच एसआईटी एक्सपर्ट कमेटी से कराई जाए और 4 जून के रिजल्ट के आधार पर हो, काउंसलिंग को रोका जाए। साथ ही 5 मई को हुई NEET परीक्षा को रद्द कर दोबारा परीक्षा कराई जाए। 11 जून को सुप्रीम कोर्ट ने छात्र शिवांगी मिश्रा और 9 अन्य छात्रों की याचिका पर सुनवाई की थी। इन कैंडिडेट्स ने बिहार और राजस्थान के परीक्षा केंद्रों पर गलत प्रश्न पत्र बांटने की शिकायत की थी। परीक्षा रद्द कर SIT जांच की मांग की थी। सुप्रीम कोर्ट ने नीट काउंसलिंग पर रोक लगाने से साफ इनकार कर दिया था और NTA को नोटिस जारी कर दिया था। जस्टिस विक्रम नाथ और जस्टिस एस अमानुल्लाह की पीठ ने कहा था कि परीक्षा की पवित्रता प्रभावित हुई है, हमें जवाब चाहिए। कोर्ट ने केंद्र और NTA से चार हफ्ते में जवाब मांगा है। इस मामले की अगली सुनवाई 8 जुलाई को होगी। वहीं दिल्ली हाई कोर्ट ने 12 जून को नीट यूजी परीक्षा में ग्रेस मार्क्स देने वाले कथित पेपर लीक की चार नई याचिकाओं पर सुनवाई की जाएगी। कोर्ट ने NTA को नोटिस जारी किया और अगली सुनवाई 5 जुलाई को निर्धारित की है। मध्य प्रदेश से राज्यसभा सांसद और सुप्रीम कोर्ट के वकील विवेक तनखा ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि 720 में से 720 अंक पाने वाले सभी सड़सठ छात्र फरीदाबाद क्षेत्र से हैं। उन्होंने इस परीक्षा की पारदर्शिता पर सवाल उठाए हैं और कहा है कि NTA ने 24 लाख बच्चों का भविष्य दांव पर लगा दिया है।
देश भर में नीट यूजी 2024 को लेकर करीब बीस हजार छात्रों ने याचिका दायर की है, जिनमें परीक्षा में गड़बड़ी की शिकायत की गई है। ग्रेस मार्क्स के खिलाफ दायर याचिका में कहा गया है कि NTA ने अभी तक स्पष्ट नहीं किया है कि ग्रेस मार्क्स देने का तरीका क्या था। परीक्षा के पहले जारी इंफॉर्मेशन बुलेटिन में भी ग्रेस मार्क्स देने का प्रावधान नहीं था, इसलिए कुछ कैंडिडेट्स को ग्रेस मार्क्स देना सही नहीं है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Janta Darbar News.